चलिए दोस्तों तो वीडियो की शुरुबात करते हैं मैंने पहले वीडियो आपको बनाया था एंटोनियम्स का जो भी TGT PGT में पूछे गई एंटोनियम्स हैं अब उसी का सेकिंड पार्ट है ये और इसमें ये पूरे एंटोनियम्स आपके कम्प्लीट हो जाएंगे वीडियो को शुरू करते हैं और शुरू करने से पहले जिन लोगों ने, दूस्तों, साथियों ने, मित्रों ने, चैनल को सबस्काइब नहीं किया है वो चैनल को सबस्काइब कर लें और वैल आइकन पर All के बटन पर क्लिक कर दें ताकि सबी वीडियो के नोटिफिकेशन उ Feed का मतलब होता है पालन पोशन करना, ठीक है, क्या मतलब है? पालना, ध्यान दी जी का किसी को पालना, Feed कराना, भोजन कराना, ठीक है? भोजन कराना, ठीक है? आजकल महिला है, इस्तनपान कराने से भी Feed शब्द का बहुत ज़्यादा उपयोग करती हैं, तो यहाँ पर दिया नरिश का मतलब भी पालन पोशन करना होता है foster दिया है जिसका मतलब दत्तक होता है पालने से इसका अरत होता है ठीक है और एक word दिया है sustain है बनाए रखना होता है इसका meaning और starve दिया है दोस्तो starvation ध्यान दीजिएगा starvation जिसका मतलब होता है भूंक से इसे भूंक से या भूंका रखने से रखना तो जो correct antonium हो जाएगा feed का दोस्तो फीड का correct antonium हो जाएगा starvation चली अगला वर्ड लेते हैं अगला वर्ड है दोस्तो bellygrant ध्यान दीजे bellygrant का मतलब होता है जगडालू क्या होता माहिर हो लडा का योध्धा क्या होता है योध्धा ठीक है किसी का जो सोभाव होता है जो बाद बाद पर लडाई कर लेता उसको भी bellygrant कहते हैं तो यहाँ पर option दिये हैं दोस्तों क्या cooperative दिया है सहयोगी सहायता करने वाला मदद करने वाला सहयोग से काम कर ले ऐसा व्यक्ति peaceful दिया है शांती प्रिये revolutionary दिया है क्रांतिकारी और uninterested दिया है जिसको रूची नहीं है तो एक है जगडा करने वाला एक है शांत रहने वाला तो correct antonium हो गया आपका peaceful ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला है हमारा choose the correct antonium of the word inferior inferior superior वैसे ही आपको याद है बहुत common word है low दिया है, superb दिया है, good दिया है तो inferior का opposite होता है दोस्तो superior ठीक है ध्यान रखिएगा चलिए आगे बढ़ते हैं क्या है unimpeachable होता है दोस्तो क्या होता है दोस जिस पर दोस लगाया लेकिन वो दोसे रहित है तो दोस रहित है आप निर्दोस भी कह सकते हैं वैसे इसका परियोग court से सम्मंदित होता है जिसको court ने बरी कर दिया हो दोस रहित कर दिया हो हना कि उस पर कोई दोस नहीं है तो क्या दिया है दोस्तो corruptible दिया है blame vardy दिया है जिस पर आरोप लगाया जाए और calculating दिया है और mysterious दिया है क्या दिया है दोस्तों mysterious तो कले जो यहां पर दिया हुआ क्या है blame vardy blame vardy वह एक दोश रहित है और एक ऐसा है जिस पर हम blame कर सकते हैं यानि दोश लगा सकते हैं तो correct answer हो जाएगा इसका blame vardy ठीक है दोश लगाने योग है ठीक चलिए अगला word लेते हैं अगला word है celibacy बहुत अच्छा है बहुत ही प्यारा word है देखिए celibacy दैवियता से किसे संबन्द है दैवियता से इसका संबन्द है और ऐसे word आपको हमेशा ही याद रखने चाहिए celibacy word है ठीक और occult है ये कुछ word ऐसे हैं जो आपको बहुत अच्छे से याद होने चाहिए देवियता से मतलब है लौकिक से मतलब है और एक बहुत कॉमन वर्ड जो होता है दोस्तो कुवारापन ठीक है ध्यान दीजिएगा कुवारापन के लिए यूज होता है बैचुलर के लिए अज सच बताएं तो इसका जो शाब्दिक बिल्कुल प्रॉपर अर्थ है दोस्तो वो है ब्रमचर्डे से किससे है ब्रमचर्डे से ठीक तो ध्यान रखिएगा ब्रह्मचर्डे का पालन करने वाला जो ब्रह्मचारी है ठीक आब यहाँ पर दिया है marriageable ठीक और दूसरा दिया है marriage तीसरा दिया है matrimony और अगला दिया है matrimonial तो correct answer क्या होगा दूस्तों matrimony matrimony का मतलब होता है विवा संसकार ठीक लिहान दीजिएगा वैवाहिक देखे कितना close यहाँ पर meaning दिये है marriageable बना दिया ठीक है ब्रमचर्य का उल्टा जो एक तो है अब देखे यहाँ पर आप थोड़े confuse होंगे confuse क्यों होंगे क्योंकि आप कहेंगे marriage भी तो हो सकता है नहीं भई marriage नहीं हो सकता है क्योंकि अगर आप इस सहली बेसी के अर्थ को समझेंगे तो सहली बेसी का अर्थ मतलब यह होता है जो ब्रमचर्य को सुईकार करके ब्रमचर्य का जीवन जी रहा हो ऐसे ही matrimony का अर्थ होता है विख्ती विभा करके व्यवाइक जी रहा हो इसलिए correct answer क्या होगा matrimony होगा ध्यान रखियेगा चलिए आगे बढ़ते हैं बहुत ही प्यारा word है Ecstasy Ecstasy पूछा है कर वह Ecstasy का opposite बताये ये word मैंने Milton के work Paradise Lost में सबसे ज़्यादा पड़ा है इसमें आता है एक वर्ड आता है कि जब मिल्टन जो है अपने सेरफ विंग्स पर बैठ करके इश्वर के दरवार में चला गया तो उसने इश्वर के जो सिंहासन है उसको देखा और उस अनंता में एकस्टासी में चला जाने के बाद उसने जो है परडाइज लोस्ट जैसे वर्ड को लिखा है तो एकस्टासी का मतलब क्या है दोस्तो परम आनंद क्या मतलब है ध्यान दिजिएगा परम आनंद बहुत अच्छे से अगर आप पढ़ें कोई भी चीज रीडिंग का कार्य आप यदि रोज करें तो बहुत अच्छा आपका व दुख ठीक और एलमेंट एलमेंट बहुत ही अच्छा वर्ड दिया है एलमेंट भी इसको भी आप याद रखें कि एलमेंट क्या होता है एलमेंट भी होता है कस्ट क्या होता है दूस्तो कस्ट तो भई यहां तो दो दो सिनोनियम बन रहे हैं happiness है और यहां पर amiable है agoni है agoni word पीड़ा यातना वेदना ठीक है जी और ailment कस्ट पीड़ा बिमारी व्यादी तो यहां पर तो थोड़ा सा यह confusing हो गया भई लेकिन सही answer जो है दोस्तो वो agoni agoni से होगा क्यों होगा यह भी आपको बता दूँ agoni कहते हैं दोस्तो घोर घोर पीड़ा को यह मैं बोलने वाला था लेकिन पता नहीं मैंने क्यों नहीं बोला क्योंकि यह word मेरा बहुत पुराना ऐसे ही याद है घोर पीड़ा जब अती दुख होता है तो हम उसको agoni बोलते हैं ध्यान दीजिएगा इसलिए यह वाला word इन्होंने लिया है और इसी को बोर्ड ने सही भी माना है ठीक है अगर यह नहीं होता तब एलमेंट भी इसमें चल जाता चलिए अगला word लेते हैं तो एकस्टासी का उल्टा हो गया है यहाँ पर एकस्टासी परमानंग का उल्टा परम दुख ध्यान दीजिएगा ठीक है आगे बढ़ते हैं अगला word है एकस्टासी रेत बहुत ही प्यारा word है बहुत ही सुन्दर word है एकस्टासी रेत का मतलब होता है निर्दोस ठहराना क्या मतलब होता है दोस्तों निर्दोस ध्यान दीजिएगा निर्दोस ठहराना बताना ठीक अब क्या दिया हुआ है दोस्तो affect दिया है affect फिर दिया है accuse फिर है acclaim फिर दिया है abdicate बहुत अच्छे वर्ड है देखिए abdicate का मतलब क्या होता है abdicate आपने पढ़ा होगा dictionary में सुरुवाती शब्दों में से है पदत्यागना पद त्यागना, ठिक है, एक्लेम, एक्यूज, एक्यूज तो आपको मालूम ही है, क्या है, बहाना भी कह सकते हैं, और दोशा रोपन भी कहते हैं, ठिक, दोश लगाना, ध्यान देजेगा दोश लगाना, affect तो आपको मालूम ही है affect होता है प्रभाव प्रभाव वर्व के रूप में कहेंगे तो हो जाएगा प्रभाव डालना ठीक है तो ये word है और एक्लेम आपने देखा ये एक्लेम का मतलब होता है घोष जैकार नारेवा जी ठीक है जैकार ध्यान दीजिएगा जैकार लगाना अब आप देख लीजिए एक है निट दोस बताना और दोसरा है दोस लगाना तो correct answer इसका जो हो जाएगा दोस्तो एक्यूज हो जाएगा एक्यूज बोलते ना एक्यूज ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला वर्ड लेते हैं फ्रूगल फिर से आ गया देखे दोस्तो इतनी बार पूछा गया है ये वर्ड कितनी बार पूछा गया है ठीक और क्या है मित वेई अल्प वेई जिसको कहते हैं हाँ फ्रूगल का मिनी होता है मित वेई या अल्प वेई अल्प वेई करने वाला वेई करने वाला ठीक धियान दीजिएगा अब पूछा है little, uplifting दिया है पैटी दिया है और एक वर्ड दोस्तो इन्होंने दे दिया है लविश, लविश का मतलब होता है धोस्तो लविश का मतलब होता है खुले हाथ से खर्च करने वाला, खुले हाथ से खर्च करने वाला, खर्च करने वाला, ठीक है, तो अब आप समझें, पैटी तो होता है, तुछ, बहुत अच्छा वर्ड है यह, तुछ, पैटी थिंग्स, लिटिल मने, थोड़ा common है, यह आपको पता है, ठीक है, और अपलिफ्टिंग भी आपको मालूम है, अपलिफ्टिंग होता है, प्रेरख, उठान करने वाला, ठीक है, प्रेरणा श्रोध भी कह सकते हैं, आप, प्रेरणा प्रद भी कह सकते हैं, या प्रेरख सबसे अच्छा वर्ड है, ठीक है, तो फ्रूगल का उल्टा दो unbiased ठीक है meaning क्या होता है दोस्तों निराधार एपवित्र sorry sorry इसका मतलब होता है निराधार क्या मतलब होता है निराधार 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 meaning होता है और होता है निश्पक्ष निश्पक्ष ये इसका meaning होता है दोस्तों ठीक है अब क्या है ध्यान से सुनिएगा इसमें पूछा है प्रोग्रेसिव आपको मालूम है प्रगतिवादी हो गया ठीक है प्रोग्रेसिव प्रगतिवादी प्रफ्रेंस माने क्या होता है दोस्तों प्रफ्रेंस माने होता है तरजी प्राथमिक्ता बहुत अच्छा वर्ड है प् प्रजीडाइस का मतलब होता है जो पक्षपात पूर्ण है ठीक है यानि पक्षपात पूर्ण अब आप से पूछा है कौईडाइस तो आपको मालूम है क्वारडाइस क्या होता है कायर होता है प्रोग्रेसिव प्रगती ठीक आप देखिए बिल्कुल इस परस्ट आपको हो गया होगा यहां क्या पूचा निश्पक्ष है अनबायस मतलब निश्पक्ष और एक क्या है पक्षपात्पूर्ण अगला वर्ड लेते हैं अगला है अलार सिटी अलाक्रिटी अलाक्रिटी देखिए अन्टोनियम पूछा गया है और बहुत जादा मैं यह कहूँगा कि मतलब कि जिसको बहुत कम लोग यूज़ करते हैं इस वर्ड को ना अलाक्रिटी बहुत कम लोग यूज़ करते हैं लेकिन जनरली हम क्या बोलते हैं करेज बोलते हैं उच्साह इसका मिनिंग होता है दोस्तों क्या उच्साह अच्छा एक चीज और आपको बताना चाहूंगा जब भी कभी एक्जाम में सुनोनियम सेंटोनियम पूछे जाते ह ना वह वाले संद बड़े पूछे जाते हैं दया क्रोद इस तरह के वर्ड आप देखेगा जो एबस्टेक्ट संग्याएं हैं उनको आपसे बड़ा पूछा जाएगा जब भी आप बड़ देखेंगे तो आपको जो वर्ड्स हैं वह आपको देखने को मिलेगे अब क्या ह है इसका मिनी उत्सा अब देखें क्या क्या दिया हुआ है इन्होंने बहुत अच्छे वर्ड है एक दिया है अनसर्टेंटिटी फिर दिया है इन्होंने एक इनेबिलिटी आयोगिता एबिलिटी योगिता इनेबिलिटी आयोगिता हो गया अनसर्टेंटिटी जिसमें एनस सित्ता हो, हैजिटेशन आपको मालूम है, हैजिटेशन और एक दिया है, इन, इन एप्टिट्यूड, क्या दिया है दोस्तों, इन एप्टिट्यूड, तो यहां पर है एक उत्साह से, और उत्साह का एक अर्थ, दोस्तों, निडर भी होता है, निडर और बेज जक, बिना, इ बिना हिचका है अगर जो अपनी बात बोल देता है ने ड़ता के साथ अपनी बात बोल देता है ठीक है तो इसका जो करेक्ट एंटोनियम हो जाएगा क्या हो जाएगा दोस्तों हैजिटेशन क्या हो जाएगा हैजिटेशन एक जो उत्साहत से अपनी बात बोलता है दबंगई से अपनी बात बोलता है एक जो दब करके अपनी बात बोलता है खुल गर के अपनी बात को सामने नहीं रखता है ठीक है ध्यान दीजिएगा चलिए next word लेते हैं provoke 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 invoke provoke माने होता है बढ़ाना भढ़काना आगे फैलाना ठीक आप पूचा कि इसका एंटोनियम आप बता दीजिए किसका provoke का एंटोनियम बता दीजिए ठीक है और क्या दिया है gratify gratify दिया है convince दिया है pacify दिया है और attract दिया है ठीक attract आपको मालूम है आकर्शित करना pacify कहते हैं सांतिवादी ध्यान लखिएगा pacify क्या होता है दुसतो शांतिवादी शांत करना शांतिवादी और convince तो आपको मालूम है gratify क्या होता है दुसतो Glartify भी इसका होतके ना और एक अर्थ इसका होता है बढ़ाना क्या होता है आधि हाना २ृ ठीकें। भी इज्ञान देना gratify का मतलब बढ़ाना तो प्रवोग भी भी बढ़ाना है gratify भी बढ़ाना है convince अलग word हो गया pacify शांतिवादी हो गया attract अलग word हो गया तो correct answer क्या हो जाएगा एक में भढ़काया जा रहा है एक में शांत किया जा रहा है तो भढ़वाने का बढ़काने का उल्टा क्या हो जाएगा pacify करना यानि शांत करना तो correct answer हमारा क्या है C चलिए आगे बढ़ते है philanthropist बहुत ही अच्छा word है और इसमें जो options दिये हैं वो भी बहुत अच्छे options हैं one word में अक्सर इनको दोस्तों आपसे पूछ लिया जाता है ये word बताईए ये क्या है ठीक है तो देखिए क्या है एक है misogamist word दिया है misogamist misogamist क्या होता है ये पहले आपको बता दो और इनको आप याद कर दीजिएगा ठीक है विवहा से घिरना घिरना करने वाला करने वाला ठीक ज्यान दीजिएगा और क्या है misogamist दिया है अगला word क्या दिया है misogamist ये होता है भई इस्त्री से नफरत करने वाला किसे इस्त्रियों से ध्यान दीजिएगा जो कहते न कि महिलाओं से नफरत करता है से नफरत करने वाला ठीक और यहाँ पर ऊपर क्या था दोस्तों इसको कहते हम ये जनरली क्या है बहुत common word है बहुत बार आपके exams में इसको पूछा जाता है तो इसको आप याद कर लें और one word के लूप में भी आते हैं क्या है परोपकार परोपकारी ठीक है क्या है परोपकारी तो परोपकारी मिसोगेनमिस नहीं है बिवासे गिरना करने वाला महिलाओं से अब क्या है दूस्तों उल्टा होता है मिसैंथ्रोपिस्ट क्या होता है मिसैंथ्रोपिस्ट मिसैंथ्रोपिस्ट हम किसको कहते हैं जो मानव द्वेसी होता है क्या होता है मानव द्वैसी ध्यान दीजिएगा मानव द्वैसी यानि मानव से नफरत करने वाला मानव से मनुष्य से नफरत करने वाला थिक है ध्यान दीजिएगा तो आividad इसमें चौथा दिया है 9 of these तो एक है जो सभी से प्रेम करता है और सभी की मदद करता है और एक है जो सभी मनुश्य से नफरत करता है ठीक है ध्यान दीजेगा कहीं आप जल्दी वाजी में ये लगा दें ये लगा दें ये नहीं है आंसर एक है जो सबसे प्रेम करता है और एक जो सबसे नफरत करता है ज्यान दीजेगा दुस्तों तो correct answer हो जाएगा हमारा C और एक word होता है दुस्तों Cosmopolitan आपने सुना होगा जो विश्व प्रेमी है संसार की हर बस्तू हर जगह से प्रेम करने वाला है ठीक है चलिए अगला word लेते है extravagant देखिए वही word आपसे बार बार घुमा करके exam में पूछा गया है ठीक extravagant क्या होता है भाईया खर्चीला होता है उडाओ होता है ठीक है फिजूल खर्ची करने वाला होता है खर्चीला क्या पूछा है आगे एंटोनियम में developing दे दिया wonderful दे दिया, disappearing दे दिया, economical दे दिया और सीरे सीरे आंसर क्या हो गया एकनॉमिकल सोच समझ कर खर्च करने वाला extravagant होता है बिना सोचे खर्च करने वाला और economical होता है सोच समझ कर खर्च करने वाला करने वाला ठीक है ध्यान दीजिए चलिए अगला वर्ड लेते हैं फिर से आ गया एक्स्टासी दुबारा से पूछा गया और एक्स्टासी मैंने आपको बताया यहाँ पर option बदल दिए रैप्चर होता है दोस्तों देखे एक्स्टासी का मतलब परमानंद ठीक क्या होता है एक्स्टासी का मतलब होता है परमानंद मैंने यहाँ mistake कर दी दोस्तों है ठीक तो अब रैप्चर का मतलब भी दोस्तों क्या होता है परमानंद होता है ध्यान दीजेगा परमा नंद ठेक और एक्जाल्टेशन ओईली दिया है निजरी दिया है दुख दर्द पीड़ा में ठेक अब आपको इन में से सलेक्ट करना है और ओईली वर्ड दिया है दोस्तों ये तो ओईली तो बिल्कुल अलग हो गया तेल जैसा अना तेल वाला और दूसरा वर्ड दिया है एक्जाल्केशन एक्जाल्केशन होता है दोस्तों उलास क्या होता है उलास उत्साहा अब बताईए अब आपको इसपस्ट हो गया होगा कि वही रैप्चर भी परमानंद है ये उलास है और लिक से कोई लेना देना नहीं तो एक्स्तासी का जो अंसर हो जाएगा मिजरी दुख दर्द पीड़ा तकलीफ शोक भिलाप ठीक आगे बढ़ते हैं अगला बढ़ लेते हैं हाइब्रिड देखिए आजकल तो यह जमाना ही क्या है हाइब्रिड का जमाना है हाइब्रिड का मतलब होता है मिस्रित प्रजाती दो चीजों को मिला करके बनाई गई प्रजाती जिसको आप द्वी जाती भी कह सकते हैं ठीक है संकर भी कह सकते हैं आपने सुना होगा संकर प् तो प्यूर ब्रीट दे रखा है अब प्यूर ब्रीट तो जो मतलब नैचुरल है उसकी बात कर रहे हैं ये ठीक फिर आगे देखे हैं कंबोजिट कंबोजिट का मतलब होता है मिसरं ठीक मिला जुला या सईयोजन तो ये तो आपका सिनोनियम में चला गया कंबोजिट फैमिलियर जाना महना इग्नोरेंट आपको मालूम है इग्नोरेंट क्या होता है अंजान होता है अनभी क्या होता है निड़ोष होता है ठीक है तो सही शब्द क्या हो जाएगा इसका प्योर ब्रेड प्योर ब्रेड से मत लिख सुसक्राइए बनाया गया हाइबर्ड आजकल अब देखते हैं लॉकान करने मिश्रिट प्रजाती करके बना दिया गया है और वह हाइबर्ड का क्रियों कर रहे तो सही आचसर हो जायगा दूस्तों यह warm ठीक हलाकि इस टॉपिक पे मुझे काफे कुछ आपको बताना था पर वो चुकि एक्जाम में कुछ नहीं आने वाला है इसलिए इस पर ज़्यादा मैं बात नहीं करूँगा दुनिया ने हाइब्रिड के चकर में जो मूल जातियां थी चाहे वो पशू पक्षियों की हो चाहे वो इनसान की हो जानवरों की हो सब को बदल करके रख दिया है सब में गड़बड जाला कर दिया है किसी के साथ किसी को क्रॉस ब्रीड बना दी है उल्टी फुल्टी ब्रीड बना दी है चलिए आगे बढ़ते है आगे बढ़ दिया है मैलिगन मैलिगन का मतलब होता है दोस्तो हानी कारक चाह दोस्तों क्या में निंग होता है हानी कारक ध्याव दीजिएगा हानी कारक ठीडक एक वर्ड लेते है अनिसकारी अहिद कर अब क्या disparage दिया है एक वर्ड slender दिया है praise दिया है purify दिया है तो purify माने सुद्ध करना हो गया इस परस्टे आपको slender माने होता है ध्यान दीजिएगा slender कहते है अपवाद appears को बहुत अच्छा वर्ड है दोस्तो ये अपव येश बहुत सुन्दर वर्ड है important भी है याद कर लिजिएगा कलंक कलंक के लिए एक वर्ड आपने पढ़ा था आपको याद होगा stigma पढ़ा था ना stigma इसी में आया था आप disparage दिया है क्या दिया है disparage का मतलब होता है नीचा दिखाना या उपेक्षा करना उपेक्षा करना ठीक है उपेक्षा करना clear तो आप दिखीए एक है हानिकारक अब पूछा क्या जा रहे है कि हानिकारक से मतलब है अहिद कर निंदा करना किसी को परिशान करना ठीक है एक कर्षिक का क्या होता है दूस्तों निंदा भी होता है निंदा करना तो निंदा करने का उल्टा क्या हो गया भीया प्रसंसा करना प्रेज क्लियर चलिए अगला वर्ड लेते हैं अगला वर्ड है नोमिनल नोमिनल दिया है नोमिनल का मिनिंग आपको इसपस्ट होगा मामूली होता है ठीक है क्या होता है मामूली साधहरन तो यहाँ पर हुज है विसाल है clear है real है solid है चार विकल्पिनों ने दे दिये और correct हो जाएगा क्या real हो जाएगा nominal का मतलब नाम मात्र का real का मतलब वास्तविक चलिए अगला वर्ड लेते हैं clandestine बहुती सुंदर वर्ड है दोस्तों याद कर लिजिएगा हमेशा हमेशा के लिए इसको याद करें बहुती अच्छा वर्ड है clandestine open दिया है secret दिया है स्रफ्टियस दिया है और serious दिया है क्या दिया हुआ है दोस्तों serious भी दिया है ध्यान रखिएगा तो क्या होगा ये कुछ वर्ड में आपको बता रहा हूँ दोस्तों clandestine allocic open दिया है cigarette दिया है इसका अर्थ होता है गोपनी है अब opposite आप से पूछा है तो opposite क्या हो जाएगा दोस्तों इसका open हो जाएगा ठीक है चलिए आगे वड़ते हैं ज्यादा लंबा हो जाएगा वीडियो इसलिए थोड़ा सा जल्दवाजी the opposite of super serious snobis है meek and humble है तो सीधे सी अंबल मतलब एक तरीके से जो थोड़ा दब करके बात करता हो meek वैसे तो म्रदुल होता है जो अच्छी भाशा का प्रियो करता है arrogant है superficial है और snobis है क्या दिया है दोस्तो snobis meek superficial यहाँ पर word आपको दिया है दोस्तों super serious का मतलब दिखावा दिखावा करने वाला क्या होता है दोस्तों दिखावा करने वाला करने वाला ठीक और एक है दोस्तों यहाँ पर meek और अंबल तो correct है दोस्तों meek and अंबल जो हर्दे से सामानने है ठीक है हर्दे से सामानने म्रदु भाशी है म्रदु उसका स्वभाव है ठीक है अगला word लेते हैं दोस्तों अगला word है ample क्या पूछा गया है दोस्तों और ये word आपको दोस्तों कई वार तो ये word है दोस्तों यहाँ पर क्या है ample ample का मतलब होता है दोस्तों प्रचूर प्रचूर मात्रा में ठीक है इसको ध्यान से समझिएगा enough दिया है काफी है sufficient परियाप्त है meager माले होता है alp क्या होता है दोस्तो alp थोड़ा थोड़ा और scarcity होती है दोस्तों कमी कमी आभाव सही answer क्या होगा दोस्तों सही होगा scarcity ध्यान दिजिए का scarcity का मतलब होता है आभाव अब आप कहेंगे सर प्रचूर का उल्टा तो थोड़ा हो जाना चाहिए बिलकुल नहीं होगा क्यों नहीं होगा सुनिए इस तरह से आपको समझाऊंगा मान लीजिए हमें 10 की आवश्यक्ता थी और 10 से प्रचूर मात्रा में हमारे पास कोई चीज है तो ये word हो गया आपका क्या ample ठीक है अब वो कह रहे है थोड़ा थोड़े में हो गया हमारे पास की 8 है 7 है ठीक है अब यहाँ पर कहा जा रहा है कि वह इसकार सिटी हो गई मतलब जो चीज हमारे पास होनी चाहिए थी वो बिल्कुल ही नहीं है आभाव हो गया तो चुकि एक निशित सीमा से जितने की हमें आवश्यक्ता है उससे काफी मात्रा में अधिक को एमपल कहा जाता है ठीक ऐसे ही जितना निम्नतम कम हो सकता था ठीक उससे भी अधिक बिल्कुल स्कार सिटी आभाव हो गया तो इसलिए सही जो इसका एंटोनियम होगा वो होगा स्कार सिटी ध्यान दीजिएगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में सिनोनियम्स का वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद ठेंक यू और मेरे प्यारे साथियो अपनी स्टी को मजबूत रखिए अच्छे से स्टी करते रहिए कोई दिक्कत हो क्वेरी कर सकते हैं और अपने भविश्य को उजवल बनाने के लिए राद दिन प्रयास कीजिए नमस्कार धन्यवाद ठेंक यू